हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं वनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोवन, वैसन मुक्ति तक ग्या हूँ हमारे प्रैक्टिस में कभी सारे लोग ऐसे आते हैं कि जिनको डिप्रेशन की बिमारी नहीं रहे दिये मतलब जैसा हम बोलती कि उदास हिंता है जा सैडनेस है डिप्रेशन है वैसे बीमारी नहीं रहे दिये मगर तभी वह डाउन रहे थे और उनकी एनर्जी कम है एनर्जी लेवल उनको बदन दर्द हो रहा है जहां वाँ पीठ में दर्द कमर में दर्द सिने में दर्द सरदर ऐसा हो रहा है उनको जैसा काम करने की इच्छा नहीं होती है और उनका मूड ऐसा सैडने रहता है मतलब निराश है दुखी ऐसा नही 2 साल तक तो उसको बलते हैं डिस्थाइमिया वीमारी का नाम है डिस्थाइमिया और यह 17-18 साल के ऊपर से लेके कोई भी उमर तक कभी भी हो सकती है और यह डिस्थाइमिक मूर जो है मतला ही कि ठीक नहीं लगता इसा निराश ठीक है उतनानी कि उसके में डिप्रेशन कह सकते है और testing कौन काश करते हैं गुमते fire लोगों से बाचीत करेंगे बार से ऐसा लगता है कि इनको डिप्रेशन है या निराशा की वीमारी है उसे लगता है अपने को कि रखी ड़ बढ़े इस रखती और दो साल से वह चलते आ रहे हैं चल रहा है खीच रहा है सरभाई कर रहा है अपना लाइफ सपराइसे लोग में नीन बनाबर नहीं रहती है तो चलरड़ा बन रहता है अ이라 फुर थोड़ा सा लो रहता है को एसा कोई को काम के प्रति बहुत उच्छा ने रहता है कि खुद होके वह काम के शुरुवात ने करेंगे किसने बोला तो जबर्दस्ती काम कर लेंगे और रूटीन इसमें वह रहते हैं उनको रोज का गाम समझो दे दिया तो वह जैसा बैल कोज़ने दिल्क हटे नहीं पंडर्ण के पास यह जा जाते हैं पॉशने की तकलीव लेकि एक आप कि बहुत नहीं है कि अ दिमाग के उपर और वहां से फिर ब्लड प्रिशर रहेंगा या डाइबिटीस होंगा ऐसा भी हो जाता है तो यह डिस्थाइमिया नाम की बिमारी है इसको साइकेट्रिस नहीं थी टीटमेंट या उसमें साइको थेरेपी करने के जुड़ते हैं मानसुपचार उसमें लो डोसे में हम एंटी डिप्रेशन देते हैं डिप्रेशन की दवाईयां तो उससे भी बहुत सारा फरक पड़ता है उसको यह सपोर्ट डिया और उसको एसास कर एक देखो वह प्रॉब्लम है यह तरग की बीमारी है यह दो साल से आपको चल रही है इसके उपर दवा लिया साइको थेरेपी कर लिया एक तो आरी बीटी है रैशनल इमोटी वेवर थेरेपी मैंसुपचार तो उससे वह काफी अच्छा हो सकते है अपना जीवन जी सकते ह देखे बीबार करती हैं इसलिए उनकी उत्पादनक्षमता कम होती है उसमें नुक्सान किसका है नुक्सान अपने देश का है आप प्रबुत कर सकते हैं कि नहीं आप खुछना को इसके लिए लाज कर लो बले वह पागल नहीं बले वह डिप्रेस्ट पूरी पूरी तरह नहीं है उनका इधी इलाज किया तो पुरे जोष के साथ में नॉर्मल हो अपना धन्दापानी कर सकेंगे अपना जिवन पिता सकेंगे क्योंकि यह लोग ना पूरे नॉर्मल है ना कोई पूरे बीमार हैं इनका इलाज करते तो बहुत अच्छा हो जाएंगा आप ये वीडियो आपके आजू-बाजू के लोगों को भाइरल करो शेयर करो वाटसेप पे फेस्बूक के ऊपर लिंक भेजो ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग ये देखेंगे तो अपना खुद का इलाज वो कर तो थैंक यू वेरे मच आपको अच्छा लागा तो जरूर शेयर करो सब्सक्राइब करो थैंक यू